हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल इंडियन फ्लेवर्स बाइ प्रियंका तो आज मैंने बिल्कुल पालक की एक नए तरीके की रेस्पी आप से शेयर की है तो जिसको खाने के बाद जो है जो पालक नहीं खाते हैं वो भी बहुत ही पसंद से जाएंगे उनकी भी फेवरेट हो जाएगी तो यकीन मानिए दोस्तों यह बहुत ही टेस्टी बनी थी और इनको बनाने के लिए मैंने क्या-क्या यूज किया था आई देख लेते हैं यहां मैंने पालक लिया हुआ है यह देखिए बिल्कुल ताजी-ताजी पालक थी आदा दोस्तों यहां पर मैं बता दूँ कि अगर मेरी रेसिपी आपको जराबी पसंद आएगी तो लाइक शेयर कमेंट करना नहीं भूलिएगा सब्सक्राइब जरूर से कर लिजेगा दोस्तों तो पालक को बहुत से लोग जो है पहले काट लेते हैं फिर्द होते हैं यहां पर पर एक मसाला त्यार करेंगे इसके लिए मैंने एक पैन में मौमफली ले ली है लगबक दो चमच मौमफली है और दो ही चमच करी मैंने बेसन ले लिया है इसको धीमी आज पर भून करके दर दरा सा पेस्ट बना लेंगे अब यहां पकड़ाई में मैंने तीन चार जो है ल हलका रखेगा क्योंकि पालक में खुद का विक अपना नमक होता है तो नमक साग में हरी सब्यों में थोड़ा हलका रखा करिए और यहां पर हिंग डालें के बाद धग दिया था पांच मिनिट बाद खोला है तो देखिए इस तरह से हो गया था और जो मैंने बेसन और मौम पक जाए और यह देखिए इसमें हलका सा पानी मैंने मिला दिया और धक कर पका दिया साइड में मैं एक तड़का तयार करी हूं जिसमें मैंने 7-8 लैसुन की कलिया ली है यह लैसुन यह पालक है तो लैसुन थोड़ा ज्यादा यूज़ करेंगे तो यहां पर लैसुन और जो भी पालक की रेस्पी है बनाना भूल जाएंगे तो यहां पर देखिए मैंने जब यह हो जाएगा तब यहां पर मैंने कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए डाली है बहुत अच्छा कलर आता है और आधा मैंने बचा लिया है डेकोरेशन के लिए और सब मिला दिया है यह को इस तरह से सर्व कर रही हूं देखिए और बहुत ही टेस्टी बना था मेरे बच्चों को भी बहुत पसंद आया था जो कि हरी सबजी खाना पसंद नहीं करते बच्चे सबकी क्या ऐसा होता है तो यह देखिए मैंने उपर से जो एक्स्ट्रा बचा के रखा था तड़की का उसकता है